नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ राजौन और आज के वीडियो में हम एक लेटर राइटिंग देखने वाले हैं जो कि है write a letter to your friend telling him about the importance of sports. तो खेलकूद के क्या फ़ायदे होते हैं ये सब बताते हुए आपको अपने भाई को एक लेटर लिखना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, हम कैसे लिखेंगे। सबसे पहले my dear brother और उसके राइट साइड में यहाँ पे डेट और प्लेस यानी कि तारीख और जगह जहाँ से आप ये लेटर लिख रहे हैं, और क्वेश्चन में जो दिया होगा आप वही लिखिएगा। फिर देखिए स्टार्ट करते हैं। I received your letter yesterday and was really pleased to know that you have completely recovered from the illness. तो आप अपने भाई को लिखते हैं कि मुझे कल ही तुम्हारा चिट्ठी मिला और मुझे जान के ये बड़ा संतोष हुआ, बड़ी खुशी हुई कि तुमने कम्प्लीटली रिकवर कर लिया है, यानी कि तुम स्वस्थ हो गए हो बीमारी से। As you told me earlier that you spend most of your time in your hostel room, so I thought your illness might cause due to less physical activities. तो आप अपने भाई को ये कह रहे हैं कि जैसे कि तुमने मुझे पहले बताया था कि तुम अपना ज़्यादातर समय अपने हॉस्टल रूम में ही बिताते हो, तो मुझे ये लगता है कि क्योंकि तुम ज़्यादातर समय बैठे रहते हो, अपना फिजिकली एक्टिव नहीं रहते हो, इसी कारण हो सकता है तुम्हारा जो है इलनेस हुआ होगा, बीमारी हुई होगी। So I suggest you to go to play for about one और two hours with your friends every afternoon. और इसीलिए मैं तुम्हें ये सजेस्ट करूंगा कि तुम रोज़ एक या दो घंटे शाम को अपने दोस्तों के साथ खेलने जाया करो। I know you are really focused on your studies, but you should also know that sports keep you physically active and have great health benefits. और मैं ये समझता हूँ कि तुम पढ़ाई पे बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हो, पढ़ते रहते हो हमेशा, लेकिन तुम्हें ये भी जानना चाहिए कि जो खेलकूद है इनके भी बहुत से अलग फ़ायदे हैं, ये तुम्हें फिजिकली एक्टिव रखते हैं। You will surely enjoy the sports and when you will sweat and run a lot it will improve your heart health. और जब तुम खेलते वक्त दौड़ोगे और थकोगे तो ये तुम्हारा हार्ट का जो हेल्थ है, अपना दिल का जो स्वास्थ्य है, वो भी बहुत अच्छा करेगा, वो भी इम्प्रूव करेगा। Trust me, once you start playing cricket, football or any other sport, you will fall in love with it in no time. और मेरा यकीन करो कि जब भी तुम क्रिकेट या फुटबॉल कोई भी खेल खेलना स्टार्ट कर दोगे तो तुम्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा ये खेल। Also when you will play you will understand that sports teach you discipline and a lot of life lessons. Sports teach that like the game in life also you won't win every day, but it's not about that, it's about giving your best effort every day irrespective of the result. और जब तुम खेलोगे तब बहुत सी चीज़ें तुम्हें सीखने को मिलेंगी। एक तो ये कि तुम अनुशासन कैसे पालन करते हैं वो सीखोगे, और भी बहुत सी चीज़ें हैं जो स्पोर्ट्स यानी कि खेलकूद हमें सिखाते हैं। जैसे कि आप रोज़ नहीं जीतेंगे, आप अगर खेलेंगे तो रोज़ नहीं जीतेंगे, लेकिन ये जीतने के बारे में नहीं है, आप रोज़ अपना बेस्ट दीजिए, अपना एफर्ट दीजिए, वही बड़ी चीज़ है, इरिस्पेक्टिव ऑफ the result, यानी कि आप हारे या जीते वो ना देख के अपना बेस्ट देना है। अब देखते हैं last part, that's all for today, please take care and see you soon. तो आज के लिए बस इतना ही और अपना ख्याल रखना, जल्द ही तुमसे मुलाकात होगी। उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे your loving brother, और जो नाम दिया होगा आपके क्वेश्चन में वो नाम, या फिर ऐसे ही अल्फ़ाबेट दे देंगे। और यहाँ पे एड्रेस में दे देंगे जिसके पास ये लेटर जाने वाला है, यानी कि आपके भाई का एड्रेस। यहाँ पे जगह कम है इसलिए मैंने नहीं लिखा है, लेकिन आप लिखेंगे। अगर क्वेश्चन में दिया है कि ये ये नाम है तो एड्रेस दिया हुआ है तो वो लिखेंगे, वरना कोई भी अल्फ़ाबेट ऐसे दे सकते हैं। तो यही ख़त्म होता है हमारा लेटर, और ये मैं मानता हूँ थोड़ा सा बड़ा है लेकिन कोई मुश्किल वर्ड्स नहीं है, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए। लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।